बिसमिल्लारामानुर्वाहिम असलाम वालेकुम वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल ब्यूरी रेक्स है आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जलती से सब्सक्राइब करके बेल बटन को हीट कर लें ताके हर न्यू वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे है ल यह तो आपको नोट वोवन बैक्स वह लाजनी पर चैनल को नोट पर चैनल को नोट वजब बैक्स करने पड़ते हैं क्योंकि इसमें काफी ज़दा स्टफ आज आजाता और यह 50 रूपीस का आपको वहीं से मिलता है और यह काफी सपेशियस बैकिन इतना ज़दा ब्यूरे से ले रहे हो दन आप वह ज्यादा करें नहीं करोंगे इसके हैंडल निकल जाते हैं यह नॉन वूवन बैक्स है तो आप नेक्स ताइम भी शॉपिंग करने चाहिए तो आप इनको यूस कर सकते हो इसमें काफी ज्यादा स्पेश्ट अवेलेबल है क्वालिटी अच्छी है और काफी ज्यादा इसमें स्टफ आ जाता है क्योंकि पोलीथीन बैक्स शॉपर्स अपने बंद करते हैं इसलिए आपको पर्चेस करना लाजिम हो गया है यह जो हैंड बैग मैंने देखा तो मुझे बहुत सथा पसंद आया क्योंकि एक मिनी हैंड बैग है और अगर आप क अगर आप बैग है यह एक प्रॉक्सीमें त्वेल फंडड का है और इसकी क्वालिटी बहुत अची है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि त्वेल फंडड रुपीस में इसकी क्वालिटी जो हो थोड़ी सी कम स्टेंडर्ड की है यह दिखने में बहुत प्यारा लग रहा था इ चाहते हैं तो आप लास्मी विजट करें कि वहां पर जितने भी हैंडबैक्स अवेलेबल हैं वह काफी अची क्वालिटी कि और प्राइस रेंज भी रिज़नेबल है कही बैक्स जो हमें ब्रैंड पर थी थाउजन का मिलता है वहां पर आपको तु थाउजन का और अगर ब और बतार चैजब पर बहुत ज़्यादा वरायटी अवेलेबल हैं आपको घर चीज की इतनी ज़्यादा मिलेगी आपको खुद समझ ने आएगा कि आपको क्या पर चैस करना है बहुत अच्छी है मेक-प आपको रिख तरह का मिल जाता है और इसके लिए कपड़ों की अच्छी वराइटी है ट्राउजर शिर्ट इचन आवरीधिंग जो आप पर्चेस करना चाहते हो खाने पीने का तो स्टाफ वैसे ही होता है वहां पर तो यह हैंड बैग मुझे बहुत बहुत जदा ट्रेक्ट किया था और मुझे लगा था कि मतलब इस तरह का हैंड बैग होना चाहिए जो मतलब यूशली आपने शॉर्ट स्पैन के लिए अगर कहीं जाना तो आपके पास हो और आप इसमें जो आपनी असेंशल जो करे कर लो सो यह बहुत प्यारा लग रहा था इसके नीचे जो अबस्ट लगे हुए तो आप इसको किसी भी सर्फेस प यूप भी पर्चेस करें तो वह 3,500 रुपीस में इस थरह के बैक्स मिलते हैं मैंने बैक्स तो अगर इसी कम प्राइस रेंज में अच्छे बैक्स में क्वालिटी अच्छी है स्टिचिंग अच्छी हुई हुई है स्टफ बहुत अच्छ है और अंदर से स्पेशियस है और अच्छेस को लास्मी विजट कर सकते हैं आप देख सकते हो के बैक्स में काफी जादा जो अट्रेक्टिव है इवन के ख्लची भी अवेलेबल है और जो पॉकिट ख्लची होते हैं वो भी अवेलेबल है तो अगर आप डिफरेंट अपनी प्राइस रेंज है मताविक देख शौ्छेश को अगरिख सकते हो कौन सा हैंड़ गती यह प्राइब कर सकते हैं इनर साइड प्रेंड आक इसको अपने डस्परूफ बैंग में रहा रहा हो तो आपका हैंड़ गश़ए बैंग खरया में चाहर हुएं मंकरा बदेख कर चाहरा हो अपनी लाजिए और ऑपे है कि शेप खराब नहीं होती है इंसाइड आप दे सकते हैं सेंडविच पॉकिट है और पार्टिशन है तो आप काफी तदा स्टफ इसमें कर सकते हो फ्रंट पे जो है वह एक स्लाइडिंग पॉकिट है उसमें अगर आप कुछ कार्ट वगरा रखना चाहते हो या पेपर मनी र जो वह अपने हैंड में करना चाहते है इसको लॉंग जो इसकी स्ट्रैप उसके साथ में शोल्डर पर कर सकते हो आप पर डिपेंड करता है कि आप किस तरह फिजिबा लो क्वालिटी अच्छी है 1200 रुपीज में ऐसा बिल्किल भी नहीं कि कोई क्वालिटी का जो है वह फर कि बैक बहुत स्टाइलिश है कहरें कि मैशला से बहुत खुबसूरत लग रहा था मुझे काफी सदा अट्रेक्ट किया है वन तिंग मौर चो मैं एड करना चाहूंगी कि जब भी कोई हैंड बैग या कोई चीज पर चेस करें ना तो इसे वहां पर ओपन करके लासमी देख लें ताकि घर आके बाद में आपको रिटर्न ना करना पड़े या एक्स्चेंज करने ना जाना पड़े रेड वाइन कलर ना बहुत सदा खुबसूरत है आप इसे हर तरह के जो ड्रेस का कलर उसके साथ वेर कर सकते हो यूजिर आसम तो ब्लैक और ब्राउन कलर का हम हैंड यह वर 99 रुपीस में ती इसमें डिफरेंट कलर अवेलेबल थे लेकिन ब्लैक नहीं था तो मैं चुछ यह कलर बहुत जादा ट्रेक किया तो मैंने यह परशेज कर लिया क्योंकि आप इसको पने बैक के साथ जब हैंक कर सकते हो तो यह लगाई हुई इस तरह की हैंगिक सा इसको बैक के साथ इसको अटेज कर सकते होंगिक इसको अटेज करना असान होता है तो इस तरह की असेसिरी मुझे बहुत जब्यादा अट्रेक करती हैं कि आपकी चीजें शूर और आच्छी दिखनी चाहिए तो आप अगर इस तरह की जो है वो कीचन हैंगिंग लेना चाहते हो या इसको हैंड बैग हैंगिंग भी बोल सकते हैं तो आप वो डेफिनिटली चैसा विस्ट करें होप सो कि आपको वीडियो पसंद आयो वीडियो पसंद आयो लाइक करिएगा शेयर करिएगा सब्सक्राइब करिएगा अपनी दौा में याद रखिएगा थैंक यू सो मच अला आफिस